Hello friends, welcome in electrical mantra मैं हूँ आपका दोस्त गोविन सर्मा बात करेंगे आज बैटरी बैकप के बारे में कि आपकी जो बैटरी होती है वो कितना बैकप दे पाती है इसके बारे में हम बात करेंगे तो बात उसके लिए basically हमें क्या चाहिए उसके लिए basically हमें चाहिए load की अपना load कितना है उसके लिए चाहिए हमें battery का AH value, AH value का मतलब क्या होता है ampere per hour जो basically कितना रहता है वो जो डेड़ सो रहता है और वॉल्ट बैटरी अगर आपकी एक बैटरी है तो 12 वॉल्ट की होगी दो बैटरी है तो 24 V की आपकी बैटरी रहेगी तो आप हम यहाँ पर एक बैटरी के लिए discuss कर रहे हैं तो 12 V हो गया यहां मैंने जो load लिया वो 300 Vot का load लिया है अब क्या करेंगे अब हमें current निकालना पड़ेगा अब current कैसे निकालते है current का formula होता है load load upon load को हम भाग कर देंगे किस से? वोल्ट से भाग कर देंगे वोल्ट से तो अपना load किता है load यहाँ पर 300 है तो 300 volt upon में क्या करेंगे? 12 volt तो लगभग यहाँ पर जो आता है वो 25 ampere यहाँ पर निकल के आता है तो 25 ampere हमारा आ गया 25 ampere हमारा current आ गया एक घंटेगा जो हमारा load ले रहा है लेकिन हमारे battery का कितना है? बैटरी का है 1500 ampere पर आवर तो 1500 से अगर मैं 25 से 1500 को divide करता हूँ तो हमारा sum up पूरा आ जाता है यह AH से AH कर देंगे 25 चीका 1500 तो लगबग 6 hour हमारा क्या रहेगा? बैक अप प्लान रहेगा लगबग 6 hour लेकिन क्या करते हैं दोस्तों? हम करते हैं थोड़ा सा क्या करते हैं? अपनी पूरी battery को discharge नहीं करते हैं battery को discharge हम करते हैं लगबग 70% तो battery को 70% लगबग क्या करते हैं? हम उसको discharge करते हैं तो 70% अगर 6 हावर का 70% अगर मैं निकालूंगा तो ये गया ये ये 5 पे गया ये तूपे गया ये 5 पे ये तूपे और ये लगभग आ गया अपना 14 अपॉन 5 14 अपॉन 5 अगर मैं करूँ तो 4.2 हावर बनता है 4.2 हावर बनता है 4.2 हावर हमारा बैटरी रहेगा अब आप इसको मिंटों में भी चेंज कर सकते हैं या ऐसे ऐसे आप calculation इसकी कर सकते हैं तो हमारी बैटरी है जो 300 वाट के लोड पर है वो हमारी कितना वैक अप देगी पू वो वैक अप देगी आई होप यह वीडियो आपको समझ में आई होगी धन्यवाद